हेलो गाइस, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो आज हम बनाने वाले हैं palak paneer की sabji, जो बड़े ही आसान तरीके से बनती है पर खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। बच्चे जो पालक खाना पसंद नहीं करेंगे वो इस सब्जी को ज़रूर खाएंगे। तो चलिए हम देखते हैं इसके लिए हमें किस किस चीज़ की ज़रूरत है। तो हमने लिया है यहाँ पालक, दो टमाटर, प्याज, लहसुन, अदरक का पेस्ट और पनीर। तो मैं यहाँ पे ये दो लोगों के लिए बना रही हूँ। तो चलिए देखते हैं किस तरह से बनाएंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर कुकर में सारे पालक को डाल के उसको उबालेंगे, अच्छे से बॉईल कर लेंगे। और इसी के अंदर हम डेढ़ ग्लास पानी डाल देंगे। हमें इसमें चार से पाँच सीटी लगानी है। तो इतने हम अपना मसाला तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ हमने एक कढ़ाई ले ली है और दो चमचे हम यहाँ पर सरसों का तेल लेंगे। आप तेल जोन सा भी खाते हैं आप वो ले सकते हैं, पर यहाँ मैं सरसों का तेल ले रही हूँ। अब हम इसमें डालेंगे लहसुन, प्याज, लहसुन, अदरक का पेस्ट और इसे अच्छे से भुनने देंगे। जब तक ये भुनता है हम अपना मसाला दूसरा बनाते हैं। हमने जो टमाटर काटे हुए थे उसमें एक चम्मच रेड चिली पाउडर, आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच गरम मसाला और नमक हम स्वाद अनुसार लेंगे। जब हमारा मसाला अच्छे से भुनने लगे तो हम उसके अंदर टमाटर का पेस्ट भी डाल देंगे और इसमें थोड़ा सा पानी डाल के उसको अच्छे से पकने देंगे। उसको दस मिनट के लिए हम ढक कर पकाएंगे। इधर हमारा पालक भी बॉईल हो चुका है अच्छे से, तो उसकी सीटी निकाल के हम इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे।
और जो पालक का पानी है उसको हम फेंकेंगे नहीं, इसे हम सब्जी के लिए यूज़ करेंगे। तो इसी पानी को हम सब्जी के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ एक छलनी, जिसमें हम पालक को निकालेंगे ताकि इसका पानी निकल जाए और ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए। अब हम इस पालक को अच्छे से पीस लेंगे। तो हमारा पालक का पेस्ट बनके तैयार है और इधर हमारा मसाला भी अच्छे से भुन चुका है। तो अभी हम इसमें पालक को मिक्स करेंगे। और जो पानी हमारा पालक का बचा हुआ था हम एक बाउल इसमें डाल के अच्छे से इसको पकने देंगे। अभी हमारा पंद्रह मिनट पालक पकने के बाद देखिए इसने तेल छोड़ना शुरू कर दिया है। तो अभी हम इसमें जो पनीर के पीसेस हमने काट के रखे हुए थे वो भी हम इसको ऐड कर देंगे। और पनीर डालने के बाद हम इसको मीडियम फ्लेम पर दस मिनट के लिए पकाएंगे। इसको पूरी तरह से हमें ढकना नहीं है, हल्का सा उगाड़ के रखना है। तो इधर देखिए हमारा दस मिनट हमने पकाया है तो तेल ऊपर आ चुका है। तो इसका मतलब है कि हमारा पनीर palak paneer बनके तैयार है। तो चलिए अब सर्व करते हैं। आपको हमारी palak paneer की recipe कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए और वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अभी हमने इसमें थोड़ा सा घर का बना हुआ देसी घी ऊपर से डालेंगे, तो घी डालने से और भी अच्छा टेस्ट आ जाता है। सिंपल सी palak paneer की सब्ज़ी बड़ी ही टेस्टी लगती है खाने में, जो बच्चे भी बड़ी आसानी से खा लेते हैं। तो एक बार ये आप घर पे बना के ज़रूर खाइए।
अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसी वीडियो देखने के लिए, और वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। And thank you for watching.